My dear students and friends, welcome to Bright English Speaking. दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे चूहे को इंग्लिश में MOUSE कहें या RAT। अक्सर लोगों को कंफ्यूजन होती है क्योंकि इंग्लिश के दो वर्ड होते हैं चूहे के लिए, MOUSE और RAT। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि MOUSE और RAT के बीच में क्या फ़र्क है और कब कौन सा वर्ड यूज़ करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस लाल रंग के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, हम पहले बात करेंगे साइज़ की। RAT और MOUSE की साइज़ क्या होती है। जो RAT होते हैं वो अमूमन बड़े होते हैं, तकरीबन 40 सेंटीमीटर के होते हैं, और जो MOUSE होते हैं वो RAT के कंपैरिजन में छोटे होते हैं, 12 से 20 सेंटीमीटर की लंबाई होती है उनकी। यानी आप कह सकते हैं RAT जो होते हैं वो बड़े चूहे जो होते हैं उन्हें हम RAT कहेंगे, और जो छोटे चूहे होते हैं 12 से 20 सेंटीमीटर MOUSE कहेंगे। अगर बात करें कानों की यानी कि ईयर्स की, तो जो RAT होते हैं इनके कान MOUSE के कंपैरिजन में छोटे होते हैं, और जो MOUSE होते हैं इनके जो कान होते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं, इनके चेहरे के मुकाबले इनके कान बड़े होते हैं। अब हम बात करते हैं पूँछों की। अगर पूँछ यानी कि टेल की बात करें तो जो RAT होते हैं इनकी जो पूँछ होती है वो लंबी होती है और उनकी पूँछों पर बाल नहीं होते हैं, यानी बिल्कुल भी बाल नहीं होते। और जो MOUSE होते हैं उनकी पूँछें लंबी होती हैं, पतली होती हैं और उस पर बाल भी होते हैं।
अगर हम बात करें उनके सर के बनावट की, तो जो RAT होते हैं उनके जो फेसेस, उनका जो चेहरा होता है वो चंकी फेसेस होते हैं, और जो MOUSE होते हैं उनका जो चेहरा होता है वो ट्रायंगुलर शेप का होता है, त्रिकोणनुमा होता है।
आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि RAT और MOUSE में डिफरेंस क्या है, क्या फ़र्क है। याद रखिएगा दोस्तों कि RAT जो होते हैं वो हमेशा साइज़ में बड़े होते हैं, MOUSE जो होते हैं वो छोटे होते हैं। और जो MOUSE होते हैं उनके कान बड़े होते हैं, RAT के कान छोटे होते हैं। जो RAT होते हैं उनकी जो पूंछ होती है उस पर बाल नहीं होते हैं, और MOUSE की पूंछ पे जो है वो बाल होते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिए, अगर कभी आपने गलती से RAT को MOUSE या और MOUSE को RAT कह दिया तो इसके लिए कोई गुनाह नहीं है, कोई गलती नहीं है, चलता है। ओके, तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video.